Hello everyone, good afternoon, good afternoon to all, नमस्कार, राधे राधे, बिहार 247 यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ प्रियंक का आपकी हिंदी विशय की अध्यापिका, और आज ही इस क्लास में हम पढ़ने वाले विसेशन, विसेशन से संबंधित वस्तुनिष्ट प्रश्णम, तो जरली से आप से भी लाइवाज जाएए, साथी साथ इस लाइव शेशन की लिंक को अपने सारे दोस्तों के साथ शियर कीजिए, विसेशन और विशेश्ट के बारे में जानकार देते हैं, सभी स्टुडेंट है, वो फोकस करेंगे हमारे क्लास में, सबसे विसेशन क्या होता है, विसेशन मतलब ऐसा शब्द, जो संग्या और सर्वनाव शब्द की विशेश्टा अथवा हीनता दर्शाय, मतलब वो शब्द विसेश्टा भी बताए और हीनता भी बताए, वो शब्द विसेशन कहलाता है, सबसे जादा आप लोगों को तास्क मैं ने दिया था की वो जो शब्द उसको पहचानो की वो संग्या है सर्वनाव है विसेशन है या क्रिया है चिल के करहाब्र हम देखेंगी तो विसेशन जैसे मैंने कहा राम इमान दार है राम चालाक है उलाम क्रोधी श्रभाव का है टेकिल misses के जो राम है वो इमानदार है ठीक है अब यहाँ पे आपको बताना है कि विसेशन और विशेश्य क्या होगा ठीक है विसेशन और विशेश्य क्या होगा तो जिस शब्द की विसेश्ता बताई जाए वो सब्द विसेश्य कहलाता है क्या कहलाता है विसेश्य और जिस शब्द क द्वारा विसेश्ता बताई जाए वो सब्द आपका विसेश्ण कहलाता है और विसेश्य और विसेश्ण से ही आप आंगे पढ़ेंगे समास कर्मधारे समास और रूपक अलंकार चीक है तो सबसे पहले आप लोगों को विसेश्ण और विसेश्य को ही पहचानना सीखना होग तब तक आप लोगों को उसके बाद जैसे कल में पदबंध बता रहे थी तो पदबंध में आप लोगों को सबसे पहले जानना है कि पदबंध के पांच भेद होते हैं संग्या सर्विनाम विशेशन क्रिया और क्रिया विशेशन तो पहले पूरे टॉपिक को आपको पढ़ना है चीक है चलिये आप विशेशन के भी भेद होते हैं सबसे पहला होता है गुणवाचक विशेशन दूसरा होता है संख्या वाचक विशेशन तीसरा होता है आपका परिमाण वाचक विशेशन चीक है चोथा होता है आपका सार् कामिक विसेशन तो विसेशन के मुख्य रूप से चार भेद आप लोगों ने पड़े हुए हैं चीक है कुड़ वाजक विसेशन मतलब जहां पर रंग रूप आकार आकरती इस्थान का बोध हो कुड़ कहलाएगा जैसे मैंने का कक्षा में दस छात्र है मैदान में चार खिल वहाँ पर खिलाडियों के संबंद में बात हो रही है तो वो संख्या है ऐसी वस्तोय जिनको हम गिन सकते हैं वो संख्या वाचक विसेशन कहलाता है और जितनी विद्रव्य वाचक संख्याय होती है ऐसी वस्तोय जिनको हम मापते तॉलते हैं जो आगड़नी होती अनकाउं लीटर तेल है तो लीटर को हम आपते तॉलते हैं ठीक है तो ये सब ही जो है वो कहलाएंगे आपके परिमार और सार्विनामिक विसेशन सर्विनाम से बना हुआ है जब सर्विनाम शब्द संग्याईवं सर्विनाम के पहले लगकर विसेशन का काम करे वो सार्विनामिक विस अब एक और होता है आपका प्राविसेशन, क्या होता है प्राविसेशन, प्राविसेशन मतलब की ऐसे शब्द जो विसेशन की भी विसेशता बताएं, वो कहलाते आपके प्राविसेशन, जैसे मैंने कहा, राम बहुत इमानदार, ठीक है, राम बहुत इमानदार है, अब यहाँ पर देखो, तो इमानदार क्या है, विसेशन है, राम क्या है, विसेशन, लेकिन यह जो बहुत है, वो कहलाएगा प्राविसेशन, तो ऐसे शब्द जो विसेशन की भी विसेशता बता वो कहलाते हैं प्राविशेशन ठीक है चलिए अब विशेशन के अवस्थाएं हम पढ़ चुके हैं इनको हम पढ़ेंगे प्रश्ण के माध्यम से जिससे आप लोग ज्यादा से ज्यादा चीजों को समझ पाएं वेरी गोड प्राविशेशन कहलाएगा अब इसको आप देखिए प्रश्ण है अर्चना अतियंत सुन्दर है इस वाक्य में आपको विशेशन बताना है क्या होगा सही जवाब सभी को जवाब देना है जल्दी से चलिए जया कुमारे वियोग रश का दूसरा नाम है वी प्र लब श्रिंगार रस ठीक है रंजना जी परियावाची ठीक है कल कोशिश करूंगे आपको परियावाची पढ़ा दू चलिए बताईए विशेशन बताना है रिंकु जी थोड़ा सा ध्यान दीजिए वेरी गोड वेरी गोड अर्चना हो जाएगा यहाँ पे विशेश्य अ हो जाएगा वेरी गोड अबरिवन नेक्स कॉश्चन है कस्मीरी सेव सिंदोरी लाल होता है वाक्य में रिखांकित शब्द विशेशन की किस कोटी के अंतर गताएगा बताईए गोडवाचक होगा सार्वनामिक होगा प्राविशेशन होगा या परिमान होगा सभी को जवा ठीक है और हम नहीं चाहते कि हमारे एक्जाम्स के लिए हम कोई भी टॉपिक कोई भी टॉपिक को वोड करें हम सब पढ़ेंगे हमारा स्लेक्शन होना चाहिए कुछ भी हो ठीक है अलंकार बिलकुल पढ़ाएंगे अरे धीरे धीरे रुकोस सारा टॉपिक पढ़ाय जाएगा चलिए तो कस्मीरी सेव सिंदोरी लाल होता है तो ये तो उसका गुण हुआ ना तो ये तो इसका गुण हुआ तो ये कहलाएगा आपका गुण वाचक विसेशन विकल्प एस दा राइट आंसर नेक्स कॉस्चन पर आईए रिशी की गाय बहुत दूध देती है रे खांकित शब्द किस विसेशन का उदहरन है बताएगा पोडिमा जी मेरी शिपकामना है हमेशा आप लोगे साथ है रिशी की गाय बहुत दूध देती है तो इसको हम देखेंगे तो दूध कैसी वस्तू है जिसको हम मापते तॉलते हैं तो ऐसी वस्तू है जिसको हम मापते तॉलते हैं वो परिमाड वाचक विसेशन के अंतरगत आएगे और सही जवाब हो जाएगा विकल्प A, परिमाड वाचक विसेशन, यहाँ पर गुड़ वाचक विसेशन कौन कह रहा है, अगर लिखा होता कि रिशी की गाय बहुत अच्छा दूद देती है, बहुत गाढ़ा दूद देती है, तब तो वो परिमाड हो जाता, लेकिन यहाँ पर जो दूद शब्द है, वो एक द्रव्य वाचक संग्या है, ठीके इसलिए उसके साथ आएगा परिमाड वाचक विसेशन, चलिया, अगले प्रशने पर आईए तो प्रशने है, किस प्रिकार के विसेशन में दो प्राणियों, वस्तु अध्यादी के गोण, दोश, विस देस्ता की तुलना करके एक दूसरे को बढ़ा चढ़ा कर बताया जाता है, प्रशने पर ध्यान दीजिए, सार्वनामिक, मूल अवस्था, चापलूसी करना या फिर उत्र अवस्था, बताईए, ध्यान से पढ़िए, सार्वनामिक, मूल अवस्था, चापलूसी करना या उत्तरावस्था ऐसे विकल्ब मैम की एक्लास में आ जाते हैं जिनका कोई मतलब नहीं होता हमारे प्रश्ण से लेकिन फिर भी वो आप्शिर में दिये गए होंगे अजीत जी बिहार एस्टेट के एक्जाम डेट नहीं आया भी वेरी गोड तो यहां पर इस पस्ट है कि जहां पर हम दो वस्तुओं दो प्राणियों में उनकी गुड़ दोश की आधर पर तुलना करते हैं तो जो तुलनात्मक वस्था होती है वो उत्रा वस्था होती है हमने पढ़ा हूँ आता यह करेला कडवा है यह करेला नीम से अधे कडवा है यह करेला सबसे कडवा है तो नीम और करेली की तुलना की थी मतलब की हो जाएगा आपका उत्रा अवस्था कोई सब्द वे कौन सा विसेशन होगा कोई सार्व नामिक मूल अवस्था उत्रा अवस्था परिमाण वाचक कोई शब्द कृष्ण कुमार रस पढ़ाने बिलकुल पढ़ाएंगे अब यहां अगर हम देखेंगे तो कोई क्या है कोई है आणिश्थ आणिश्य वाचक सर्वनाप और सर्वनाम शब्द जब सर्वनाम संग्या के पहले लगेगा तो एक विस्थेशन का काम करेगा next question है उस विकल्पे का चेन करें जो विस्थेशन का भेद है उस घर में मेरा दोस्त रहता है निश्चित परिमान, निश्चिस संख्या, सार्वनामिक या गुणवाचक पताई सीमा गुपता, शुक्रिया उस घर में मेरा दोस्त रहता है जब अम लोग बच्पन में थे तो क्या करते थे जब खेलते थे शाम को ग्राउंड में तो सब लोग एक खटे होगे एक दूसरी के घर जाते थे कि चलो मैं उसको बुला के लाता हूं तो मुसको बुला के लाता हूं तो मुसको बुला के लाता हूं सब मिलके खेलेंगे संकीत दे रही है तो वो सार्विनामिक विसेशन हो जाएकर next question है निम्न मैंसे कौन सा संख्या वाचक विसेशन है गरीब कैसा सफीद कुछ बताईए उस घर में मेरी सहेली रहती, आपकी भी सहेली है पहले आप लोग छोटे में एक पोयम होती थी उसको खेलते थे एक सहेली धूप में बैठी रो रही थी आप लोगों मैंसे बहुत सार्व श्ट्रेंट होंगे जो मेरे ही समय के होंगे उन लोगों उन्हें भी ये खेल खेला होगा एक सहेली दूप में बैठी रो रही थी यहाँ पे संख्या वाचक विसेशन है तो क्लास में कुछ छात्र बातें कर रही है कुछ छात्र बातें कर रही है तो ये जो कुछ है ये हो जाएगा आपका तंख्या वाचक विसेशन, ठीके, अम्रुतेश कुमार जी, BPSC का जो क्लासे से वो आपका भी शुरू नहीं हुआ है, जब होगा तो आपको इन्फॉर्म करेंगे यहाँ घोडा अच्छा है, यहाँ घोडा अच्छा है, वाक्य में यहाँ शब्द क्या है हाँ बहुत सार लोगों ने खेला होगा, यहाँ घोडा अच्छा है, चीके, यहाँ पे तो यह पतानी क्या थोड़ा सा फॉर्बेड डिफेक्ट लग रहा है, चीके, यह सार्वनामिक ही होगा, विकल्प A हमारा सही जवाब हो जाएगा, चीके, चलिए, नेक्स कोश्चन पे आईए, तो गिलास में थोड़ा दूद है, गिलास में थोड़ा दूद है, वाक्य में रेखांकित शब्दे क्या होगा, संकीत, परिमार संख्या गुडवाचिक, हाँ एक सहीली आप बाग कह सकती हो, हम कहती थी, एक सहीली धूप में बैठी, किलास में थोड़ा दूद है, दूद क्या है, द्रव्यवाचक संख्या, ये हो जाएगा परिमार, और ये जो थोड़ा शब्द है, ये कहलाएगा प्राविसेशन, चलिए, नेक्स कोश्चन पे आईए, परवतिय शब्द कौन सा विसेशन है, पिवाय क्यों है, पूछा ज चुका है, परवतिय शब्द कौन सा विसेशन होगा, संख्या परिमान, और देखो, जिसको लग रहा है कि मैं मुझे डेप्ट में पढ़ना है, और भी बहुत सारे टॉपिक्स पढ़नी है, तो आज सुनहरा मौका है, आप हमारे एप्लिगेशन पर एडविशन ले सकते है एप्लिगेशन के जो पीड क्लासे होते हैं, उसमें हरी टॉपिक बहुत ही ज़्यादा डेप्ट में, और ऐसा कोई टॉपिक नहीं है, वो जो छोड़ा जाए, तो आप लोग अगर इंट्रेस्टेड हैं, तो आज ये अडिशन लेजी, आज है डवल वल्टी का ओफर, और डिसकाउंट, कोड है Y646, चले अब, परवती शब्द कौनसा विसेशन होगा, परवती है, परवत संग्या, परवत से वना परवती है, और ये स्थान का बोध करा रहा है, तो गुड़ वाचक विसेशन हो जाएगा, नेक्स कॉस्चन है, इस्तरी शब्द से कौनसा बनता है, इस्तरी, इस्तरी, इस्तरैन या इस्तर, टियारी का क्लास अभी चलेगा, और चलेगा, टियारी का अयाची वैच चलेगा, 4.0 का भी चलेगा, इस्तरी से बनता है इस्तरैन, विकल्प सी हमारा सहीजाव, इस्क्रिंशोट लीजे इसको, जल्दी से, चलिए, नेक्स कॉस्चन पर आए, नेक्स कॉस्चन है हमारा विसेशन को बताना है, भ्राम सिक्षा छम्मे और दया पहचानिये विसेशन को यहां से दया एक भावना है, भ्रहम भावना है, सिक्षा भावना है आपने भ्रहम से पढ़ा होगा भ्रमित, सिक्षा से पढ़ा होगा सिक्षित दया से पढ़ा होगा दयालू ठीक है और चमा चमा एक भाव है चमा से बना है चम्य चमा से बना है चम्य तो जो चम्य है वो कहलाएगा एक विसेशन ठीके ब्रहम भाव है वा ब्रहमित है ब्रहमित आपका हो जाएगा विसेशन सिक्षा भाव है सिक्षित हो जाएगा विसेशन दया भाव है दया से बनेगा दया लो और यहां पे विकल्प सी छमा से बनेगा छम्या चलिए अगले प्रश्ने पर आईए यह मकान मेरे भाई का है किस प्रिकार का पद होगा यह चलिए नेक्स कॉश्चन पर आईए नियू जो बैच है वो तीस अप्रेल से शुरू होगा चलिए यह प्रश्ने तो हम पढ़ चुके हैं यहाँ पर कॉश्चन बदल दिया है वहाँ हमसे विसेशन पूछा था यहाँ हमसे प्राविसेशन पूछा गया है तो अर्चना अतियंत सुन्दर है तो यह क्या हो जाएगा अतियंत प्राविसेशन चीक है विसेशन सब्द कौन सा है अनुशासन सासन अनुशंसा या अनुशासित बताईए देखो जब भी विसेशन और आप संग्या में कन्फ्यूज होते हैं तब उस शब्द का आप एक वाक्य बनाईए जैसे आप एक वाक्य बना लेंगे आसान लगेगा आपको वो समझ न इनमें से विसेशन शब्द कौन सा है विसेशन सब्द होगा अनुशाशित अनुशासित वह छात्र अनुशासित है अनुशासन होगा भाव अनुशासन से बनेगा अनुशासित चीक है यह करेला कडवा है किस आवस्था में आएगा यह करेला कडवा है करेला तो कडवा होता ही है फिर भी हम लोग करेले का जूस पीते हैं ताकि स्वास्थ अच्छा रहे करेला कडवा है मूल अवस्था करेला नीम से अधे कडवा है उत्तरा अवस्था करेला सबसे कडवा है उत्तमा अवस्था चार विकल में संग्या सबसे बनने वाला सही विसेशन क्या होगा सक्ति वर्धग, सक्ति रोध्यक, सक्ति साली या सशक्त बताईए सक्ति सब्द से कौन सा विसेशन बनेगा सक्ति वर्धग, सक्ति रोधग, सक्ति साली या सशक्त आप पीती हो, करेले का जूस हाँ बिलकुल पीते हैं करेले का जूस पीते हैं, इस बॉटल में डिटाक्स वाटर पीते हैं सही बनेगा सक्ति शाली सक्ति शाली जो है वो एक विसेशन है तो विकल्प सी सही जवाब हो जाएगा अगले प्रश्ण प्याएंगे चर्चा शब्द से कौन सा विसेशन बनेगा चर्चा चर्चित चर्चाएं चर्या या चर्चा कुछ topic ऐसे होते हैं जिनको हम प्रशनों से आसानी से सीख सकते हैं कुछ topic ऐसे होते हैं उनको हमें depth में पढ़ना होता है चर्चा से बनेगा चर्चित विकल्प A चर्चा से बनेगा चर्चित चलिए नेक्स question पर आईए बसंते के मौसम में पीले फूल खिलते हैं प्रियुक्त वाक्य में आपको विसेशन बताना है मौसम पीले बसंते या फूल लगाईए लॉजिक लगाईए अपना दिमाग चर्चित और अभी बहुत अच्छा वो चल रहा है समय नवरात्री का पावन अपसर चल रहा है थोड़ा सा ध्यान दखिए चीजों का ठीके और अपने इस चुड़ेव से आराधना कीजिए कहीं ना कहीं वो आपकी सफलता में आपका सहयोग करें मैं यह नहीं कहती कि भगवान आप हमारे स्टुड़ेंट का स्लेक्शन करा दो मैं कभी नहीं कहती कि भगवान मेरा स्लेक्शन करा दो मेरे स्टुड़ेंट का स्लेक्शन करा दो भगवान मुझे ऐसी बुद्धी प्रधान करो भगवान मुझे ऐसे मती प्रदान करो जिससे मैं खुद से सेलेक्षन ले किया हूँ बस आप मेरा सहयोग करते रहना आप बस मुझे अच्छी बुद्धी प्रदान करना कि मेरा जो दिमाग है वो भटके नहीं मेरा जो दिमाग है वो मेरे लक्षी पर ही रहे मेरा एक ही लक्षी होना चाहिए कि मुझे कैसी भी कर पे इस जॉब में सेलेक्षन चाहिए है तो वो मुझे सेलेक्षन ले मैं अपनी रास्ते से भ्रमित ना हूँ मैं किसी की बातों में ना हूँ मेरा मन विचलित ना हो छोड़ी छोड़ी बातों से अब हम कोई नॉर्मल जिंदेगी जीने की कल्पना तो करनी रहे हैं हमें तो भई गवर्मेंट जॉब चाहिए तो उसके लिए हमें बहुत महनत भी करनी होगी तो वो महनत करने की शक्ती जो है वो ईश्वर हम पे हमें देते रहें बस मश्रत जी आपको भी इद मुबारक चलिए तो यहाँ पे मौसम पीले बसंत फूल तो यहाँ पे आप देखेंगे तो फूलों की विशेस्ता बताई जारे के वो पीले है तो पीले हो जाएगा ना आपका विशेशन है ना चलिए नेक्स कॉस्चन पे आईए मैंने अपना घर मटमेली रंग का रंगवाया है आज नवरात्री का दूश्रा दिन है शरीता कुमारी महापैक में सीटेट का पेड क्लास मिलेगा सरीता जी सीटेट का नहीं एसटेट का पेड क्लास मिलेगा आपको महापैक में मटमेला रंग मटमेला रंग क्या है विसेश है मतलब संग्या है मटमेला जो है वो एक विसेशन है ठीक है कई दर्शक गण ध्यान से पढ़िए प्रश्ण को विकल्प को ध्यान से पढ़िए फिर जवाब दीजे निश्चित संख्या अनिश्चित संख्या क्या होगा इसका सही जवाब कहते हैं ना कि कुम्ब के मेले में तो लाखो करोड लोग इस्नान करने आये थे, तो लोगों को हम गिन सकते हैं, लेकिन लाखों करोड, अब हमारे पास एक निश्चित मात्रा नहीं, कितने लाख, कितने करोड, तो वो क्या है, अनिश्चित संख्या है, उसी प्रिगार से कई दर्शक गण, दर्शक हम गिन सकते हैं, मतलब वो स संख्या पाध्चस कोगा लेकिन हम क्या करेंगे मारी पास नहीं कितने दर्शक गन्ट तो सब क्या होगा अनिश्चित संख्या होजाएंक वैसे निशुट परिमार होता है जैसे संख्या होता है बस आपको जो वाक के दिया उसको समझना है शलिया इस गुडवाचक विसेशन के प्रिकार है अच्छा दानी न्याई क्रिपालू जब आप डेफ्त में पढ़ेंगे तो आप गुडवाचक विसेशन के भी प्रिकार पढ़ेंगे अकार है, दोश है, गंद है या गुण है तो अच्छा दानी न्याई क्रिपालू ये किस प्रिकार के विसेशन के अंतरगत आएंगे बताएगा किस प्रिकार के विसेशन के अंतरगत आएंगे अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, तो अच्छा भी गुण है, दानी भी गुण है, न्याई भी गुण है, करपालू भी गुण है अगले प्रश्णे पे आईए, कौन सा विसेशन, निश्चित संख्या वाचिक विसेशन नहीं है सैकडों लोग मारे गए, एक किलो आम से ज्यादा मतलाना कुर्ते के लिए दो मीटर कपड़ा चाहिए जाय में परा यहाँ पे कौश्चिन थोड़ा सा गलत है, कौश्चिन नहीं, विकल्प ही सारी गलत है, कौश्चिन और विकल्प में गलत है निश्चित संख्या वाचिक विसेशन नहीं है बाकि सारे परिमान है, यह कौश्चिन गलत है, कौश्चिन गलत है नेक्स Q fooledaction, किस वाक्य में प्रा विशेशन नहीं है पूछा है अमृता अनीता राज Grammar ही पूरा आता है ऐस्टेट पेपर 1 में ऐस्टेट पेपर 1 में पूरा Grammar ही आता है ऐस्टेट पेपर 2 की क्लास चलती है दो पहर एक बज़े हरी गोपल सर आपको पढ़ाते है प्रियदर्शी वो कॉश्चन ही गलत है नहीं है लिखा हुआ है उस कॉश्चन में ठीक है प्रावे सेशन आजकल संत्रे को ज़्यादा खटे है बच्चे समझदार है फूल बहुत सुन्दर है थोड़ी सी भूख लगी हुई है तो यहाँ पर विकल्प भी देखेंगे तो बच्चे समझदार है समझदार क्या है विसेशन है कोई भी यहाँ पर प्राविसेशन नहीं है अगले प्रश्चन पर आईए चतुर विध्यार्थी से प्रश्चन पूछो बताईए वाक्षी में कौन सा विसेशन होगा एक ऐसा कॉश्चन भी आता है जिसमें आप लोग को विसेश्य और विसेशन गिनने होते हैं कि कौन तने विसेश्य है कितने विसेशन है ठीक है चलिए अब चतुर विध्यार्थी से प्रश्चन पूछो तो ये जो चतुर है वो विसेशन हो जाएगा ठीक है नेक्स कौश्चन पर आईए चलिए अब कौश्चन ध्यान से पढ़ो सभी स्टूडेंट आठ बड़े चोर पकड़े गए थे पुलिस की लापर वाही से आधे चोर भाग गए वाके में किन शब्दों में विसेशन विसेश्य का सम्बंद नहीं है बड़े चोर आधे चोर यहाँ पे होगा आधे चोर पुलिस की लापर वाही से या आठ बड़े चोर बताए पलक जी क्लासिस जो है कभी-कभी नहीं मिलती है क्लासिस का लिए आप चैनल को सब्स्राइब कर लिजे आठ बड़े चोर पकड़े गए पुलिस की लापर वाही से आधे चोर भाग गए तो सबसे पहले तो बड़े चोर ये विसेशन विसेश्य है आधे चोर ये विसेशन विसेश्य है आठ बड़े चोर विसेश्य लेकिन पुलिस की लापर वाही इसमें विसेशन और विसेश्य का योग नहीं है कौनसे शब्द विशेशन है ध्यान से पड़ो प्रश्न पूछा जा चुका है ये वाला पीवाई क्यू है क्रोधी, कंटक, चुनौती या राही बताईए हाँ मैं समझ पारी हूँ काफी सारे विध्यार्थियों क्लासस नहीं मिल पारे है 27 फिर से समझाज़े, बिलकुल समझाते है अब यहाँ पर आप देखेंगे तो राही संग्या होगी चुनौती भाव, संग्या एक कंटक मतलब काटा संग्या है, क्रोध है एक भाव क्रोध से बन गया क्रोधी जैसे मैंने कहा कि जो अदती है वो क्रोधी सोभाव की लड़की है तो क्रोध से बन गया क्रोधी 27 प्रशने हम से दोबारा पूछा है अगर आप क्लास में रही हो तो मैंने विसेशन और विसेश्य पहचानना बताया था जिसे शब्द की विसेश्ता बताई जाए वो विसेश्य होगा जिसे शब्द की द्वारा विसेश्ता बताई जाए वो विसेश्य होगा तो यहाँ पर पुलिस की लापरवाही पूछा क्या है ऐसा कौन सा वाख्य जिसमें विसेशन विसेशन नहीं है तो यहाँ पर चोर विसेश्य चोर विसेश्य चोर विसेश्य ये शब्द विसेशन है लेकिन सी में कोई विसेश्य और विसेशन नहीं है लाखो लोगों ने इसे महसूस किया है वाक्य में आपको विसेशन पहचानना है बताईए लाखो लोगों ने इसे महसूस किया है पिंकी शर्मा पीजटी सोसलोजी सब्जय की भी क्लास नहीं मिल रही है चलिए हम देखके टाइमिंग आप तो बता देते हैं सीला मैं तब तो ये भाव हुआ, सीला जी क्रोध भाव है, ठीके, क्रोध जो है वो भाव है और क्रोध ही जो है वो विसेशन है, ठीके, राग नहीं यादाओ, मैं आज बता देती हूँ, आज जो है ओफर चल रहा है, बहुत कम प्राइज होगा, ठीके, तो यहाँ पे क्या ह लाखो लोगों की लोग क्या है संग्या है संग्या मतलब विसेश्य और उसके पहले विसेशन लगा हुआ है लाखो अब ये कैसा विसेशन होगा ये हो जाएगा आपका अनिश्यत अनिश्यत संख्या वाचक विसेशन विसेश्य क्या कहलाता है विसेश्य कीरती जी बहुत-बहुत शुक्रिया, क्रोध जो है वो भाव है, क्रोध से बना क्रोधी, मैंने का मैंने यहाँ पर अधिती की विशेषता बताई, हीनता बते अधिती क्रोधी है, तो वो विशेशन है हुआ ना, क्रोधी, क्रोधित, क्रुध, यह सभी विशेशन होंगे, चले पुश्पा कुमारी, महसूस करना, महसूस जो है, वो विशेशन नहीं हुआ, जैसे मैंने कहा, प्रियदर्शी महसूस है, यह कोई प्रियदर्शी की विशेशता बता, आप वाक्य बनाईए ना, महसूस आपका विसेशन कैसे हो जाएगा विसेशन तो वो होता है जो किसी की विसेशता या फिर हींता दर्शाता है यहाँ पे तु प्रेदर्शी महसूस है इस वाक्य में कोई भी विस प्रेदर्शी की विशाई में बात नहीं हो रही है महसूस करना भाव जिसको आप English में कहते हूँ feelings, feelings adjective थोड़ी हो जाएंगे जिस शब्द की विसेशता बताई जाए वो शब्द कहलाता है आपका विसेश्य ठीके और जिस शब्द के द्वारा बताई जाए वो कहलाता है विसेश्ण चलिए मोहन एक अच्छा विध्यार्थी है यहाँ आपको विसेश्य बताना है बताईए मोहन एक अच्छा विध्यार्थी है बरी गुड़ सीमा जी अब यहाँ पे मोहन की विसेश्ता बताई जा रही है ठीके मोहन की विसेश्ता बताई जा रही है तो मोहन क्या हो जाएगा विसेश्य फिर आप जब और डिटेल में पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे एक उदेश्य विसेश्य एक विध्ये विशेश्य क्योंकि यहाँ पे विध्यार्ती भी वितो विसेश्य का ही काम कर रहा है तो जब आप और डिटेल में पढ़ेंगे तो आप उदेश्य विसेश्य पढ़ेंगे विध्ये विसेश्य पढ़ेंगे एक वाक्य में विसेशन का प्रियोग नहीं हुआ है वहल विध्यारती है, वहल लड़का विध्यारती है, वह प्रवुद्य विध्यारती है, वह परिश्रमी भी है पताए क्या होगा सेजबा वह विध्यार्ती है वह लड़का विध्यार्ती है वह प्रवुद्ध विध्यार्ती है वह परिश्रमी भी है अब यहाँ पे देखेंगे तो वह विध्यार्ती है इसमें कोई विविसेशन नहीं होगा है ना विसेशन सब्द नहीं है पूछा गया है लजीला, लाडला, लांचन या लापता, लाडला, मादा लाडला, क्या होगा? एक विसेशन सब्द नहीं है पूछा है, पूछा है, लाडला, लाडला, लाडला है, बिलकुल लाड, भाव से बना लाडला, वह लापता है, वह गायब है, लापता है लेकिन लांचन जो है वो एक प्रिकार का दोश है, दोश क्या कहलाएगा? भाव वाचक संग्या, लांचन है, कोई वाक्य नहीं बन रहा है, वह लांचन है, कोई भाव, लांचन एक प्रिकार का दोश है, तो वो भाव वाचक संग्या के अंतर गताएगा? जैसे मैंने कहा राम लजीला है विसेशन राम लाडला है विसेशन है राम लापता है विलकुल विसेशन है रेकिन राम लांचन है कोई वाक्य नहीं बन रहा है क्योंकि लांचन जो है वो विसेशन नहीं बलकि वो एक भाव है छीके छले युद्ध देखकर अशोक का कठोर हिरदाय मोम जैसा पिगल देख गया वाक्य में आपको विसेश्य बताना है दिहान से प्रश्ण पड़ो बहुत कॉंसेंट्रेशन से सभी स्टूडेंट लजीला का मतलब हो जाएगा सर्माना लाज शर्म सर्म से बना सर्माना वैसे लाज से बना लजीला अशोक कैसे हो जाएगा प्रेदर्शी अशोक कैसे हो जाएगा असोक की विसेस्ता तो यहां पर बताई नहीं गई यहां पर तो हिर्दय की विसेस्ता बताई गई ना कि हिर्दय जो है वो कठोर है तो आंसर हिर्दय होगा कि अशोक होगा बताओ अगर हम विसेशन और विसेश्य को देखेंगे तो यहां देखकर अशोक इसके पहले कोई भ पताई गई है कि हिरदय कठोर है तो राइट आनसर तो हिरदय होगा ना विकलप सी होगा ना हिरदय कैसा है कठोर है जुही सिंग वेरी गुड नेपाद पढ़ने हैं आपको चलिए पढ़ा देंगे तो राइट आंसर हो जाएगा हिर्दय चलिए अगले प्रशने पर आईए एक विसेश्य नहीं है श्रव्य, सर्व, गर्व या भव्य बताईए और बहुत ही अच्छा मौका है पतानी इसके बाद बहुत दिनों तक को इतिवहर नहीं और हमारे महापेक पर कोई ओफर नहीं होगा तो जिनको और भी जद़े डेफ्ट में पढ़ना है तो वो बेजज़क एडविशन ले सकते हैं आप अपने करियर के लिए 25 रुपए तो इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि जदना आप इन्वेस्टमेंट करेंगे आपको उतना ही आपको उससे प्रॉफिट मिलेगे लिए अगर आप जीरो इन्वेस्टमेंट होगी तो प्रॉफिट भी मिलने के चांसेस काम होते हैं तो investment कीजिए और badge purchase कीजिए और अपने selection को एक नया मौका दीजिए ठीके अब यहाँ पर हम देखेंगे शव्य, सर्व, गर्व या भव्य तो यहाँ पर गर्व जो है वो एक भा है गर्व से बना गर्वित मैं आज बहुत गर्वित महसूस कर रहा हूँ ठीके गर्व यहाँ पर हो जाएगा भाव चलिए 34 प्रश्ण हमसे दोबारा पूछा गया है ठीके तो हिर्दाई के पहले हिर्दाई है विसेश्य और यह है कठोर विसेशन कठोर है विसेशन हिर्दाई है विसेश्य राइट आंसर हो जाएगा विकल्प सी ठीक है चलिए तो हमारी आज की क्लास को हम यहीं तक रखेंगे उमीद एक लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी अगर आप लोगों को ये क्लास अच्छी लगी तो इसको लाइक भी करें शियर भी कर एक तीसवा प्रशन एक बार फिर से देखने को कहा है एक तीसवा प्रशन मोहन एक अच्छा विध्यार्ती है वाक्य में विसेश्य क्या है मोहन एक अच्छा विध्यार्ती है वाक्य में विसेश्य क्या है तो यहां अगर हम देखेंगे तो मोहन देखो मैंने जैसे कि अभी अभी बताया कि उद्देश्य विशेश्य और विधे विशेश्य दो प्रिकार के आपके विशेश्य होते हैं चीके मोहन एक अच्छा विध्यार थी तो अगर हम इसको देखें ये कहलाएगा उद्देश्य विशेश्य चीके और ये कहलाएगा आपका विधे विशेश्य चीके तो अगर ह दिखा हुआ है, इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है, धन की पूझा सदेव नहीं होती। धnharken से सुनएगा कि यहां पे क्या लिखा हुआ है इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है धन की पूजा सदैव नहीं होती इतिहास साक्षी है उन व्यक्तियों की ध sabes व्यक्तियों की एक્षै मतलब जिसे कभी चै नहीं किया जा सकता उन व्यक्तियों की कीर्थी अक्षय है जिन्होंने केवल धन उपार्जन यहाँ पर धन धन उपार्जन से बना है धन उपार्जन गुड़स्वर संदी लगा हुआ है धन उपार्जन में अपना जीवन नहीं बिताया बरन ऐसे कारे भी किये जिन से मानव समाज का कल्यान जिन लोगों का उदेश केवल धन बटोरना रहा है उनकी प्रतिस्ठा कभी भी इस थाई नहीं रही है चीक है आंगे बढ़ेंगे देखो एक बार और पढ़ो ताकि एक बार आप लोगों को माइंड में अच्छी से बैठ जाये इन संसार में धनी सब कुछ नहीं है धन की भी वर धन मटोरना रहा है उनकी प्रतिस्ठा इस थाई नहीं रही है ठीक है फिर आंगे यहां पे लिखा हुआ है पूजा उन्हें की की गई है जिन्होंने मानव समाज की भलाई के लिए मानव समाज की कल्यारण के छेत्र वें योगदान दिया हुआ है जिन्हों ने धन को ही सब कुछ समझा, किसी ने जाना तक नहीं कि वे कौन थे और कहा गए, मानव जो समाजे वो स्वार्थ की उपासना नहीं करता, वो परमार्थ की मतलब दूसरों के हित की उपासना करता है, छीक है चलिए, इसी में कॉश्चन इसी में आंसर है, आजी पियाहिना पानी, आजी सुबह सुबह पढ़ा हुआ है हमने, चलिए, अब यहाँ पर प्रश्ण आपसे बताये गया है, किसकी पूजा सदैव नहीं होती है, प्रियदर्शी जी बिलकुल लिखाई हुआ है, पिवाय की उपढ़ेंगे, किसकी पूजा सदैव नहीं होती है जमीन की, धन की, मकान की, या फिर पद की, प्रश्णिक आंसर क्या हो जाएगा, धन की पूजा सदैव नहीं होती है, विकल्प भी सही जवाब हो जाएगा उनकी कीर्थी अक्षय है, जिन होने, धनो पारजन किया, ग्रंथ पड़े, मानव समाज का कल्यान किया, अनेक चुनाव जीते हाँ, एस्टेट में आता है, तभी थो पढ़ा रहे ना, आप लोगों को यह सब अक्षय मतलब जिसका कभी छै नहीं होता, उनकी कीर्थी अक्षय है, जिन होने, मानव समाज के कल्यान का कार्य किया हुआ है, विकल्प सी, अगले प्रिश्ण पर आईए, उनकी प्रतिस्था इस्थाई नहीं रही जिन होने, धन बटोरा, समाज कल्यान किया, बड़े बड़े पद प्राप्त किये या अनेक युद्ध किये, बताईए जिन होने, प्रतिस्था इस्थाई नहीं रही है, जिन होने केवल और केवल धन बटोरा है, विकल्प ए सही जवाब हो जाएगा, अगले प्रिश्ण पर आएगे तो पूजा उन्हे की की गई, ध्यान से सुनिए, पूजा उन्हे की की गई, जिन होने, क्या होगा राइट देखो, विकल्प आपको गध्यांश में ही प्रश्ण दिये हैं, गध्यांश में ही उतर दिये हैं, बस आपको बहुत ही एकागरता से, कॉंसेंट्रेशन के साथ पढ़ना होगा, कामना यादा हो, सही जवाब हो जाएगा, धन बटोरा, विकल्प के हिजाब से, धन बटोर सही जवाब हो जाएगा, यहाँ पे पूजा उन्हीं की की गई है, जिन्होंने मानव समाज की भलाई की, विकल्प सी हमारा सही जवाब होगा, चलिया, अगली प्रश्ण पर आचाहिए, मानव समाज किसकी उपासना नहीं करता है, मानव समाज किसकी उपासना नहीं करता है धन की, ज्यान की, बैभव की या फिर स्वार्थ की बताईए मानव समाज किसकी उपासना नहीं करता धन की, ज्यान की, बैभव की या स्वार्थ की मानव समाज जो है वो धन की, स्वार्थ की उपासना नहीं करता हमने पढ़ा हुआ है कि मानव समाज जो है वो स्वार्थ की उपासना ऐसा व्यक्ति जो केवल अपना हित चाहता है बलकि मैंने क्या कहा, वो परमार्थ की उपासना करता है स्वार्थ की उपासना नहीं करता विकल्प की आधर पर सही जवाब हो जाएगा स्वार्थ चीके? क्लियर? आप लोग के कमेंट्स मुझे तक नहीं आप आ रहे हैं जो भी डाउट है वो मैं बाद में चेक कर लूँगे चलियाग अब आजाएंगे हमारे प्रश्न पर तो निम्नमे से आपको बताना है तदभव शब्द कौन सा है तदशम शब्द ऐसे शब्द जो संस्कृत भासा से जियों केतेओं आए हैं तदभव शब्द कहलाते हैं ऐसे शब्द जो तत्सम का परिवर्थित रूप है तत्भव कहलाएगा बताई कपाट किवाड कूप प्रीति गुपता पैसेज भी मैंने देख लिया है तो निम्न में तत्भव जो शब्द है वो हो जाएगा किवाड कपाट और कूप जो है कूप मतलब होता है कुआ और कपाट मतलब होता है धर्वाजा चलिए सर्वनाम शब्द किसके इस्थान पर प्रियोग में लाया जाता है बहुत आसान प्रश्ण है ये पूछे गए थे आपके बिहार बीएड में छीक है खुश्बू जी यहां से तो सब सही जा रहा है आप क्या हो सकता है नेटवर्क की प्रॉब्लम हो चीक है सर्वनाम सब्द किसके इस्थान पर प्रियोग तो होता है तो सर्वनाम जो है वो संग्या के इस्थान पर प्रियोग मिलाय जाता है विकल्प भी हमारा सही जवाब होगा अगले प्रश्ण पर आईए तो प्रश्ण है निम्द में वायू का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? वायू मतलब होता है हवा, समीर, अनल, अंबर या फिर बादल देखो बहुत आसान प्रशन है तो आप लोग को इसमें ज्यादा समय नहीं लेना है बाइयू का पर्यायवाची शब्द होता है समीर अनल मतलब होता है आग अंबर मतलब नभ पादल मतलब मेग ठीक है चलिए नेक्स कॉस्चन पर आईए तो नेक्स कॉस्चन है यहां से आख का तारा होना इस मुहावरी का अर्थ क्या होगा आख का तारा चंदा है तू मेरा सूरज है तू अत्यधेक प्यारा होना विकल्प ए हमारा सही जवाब हो जाएगा आख का तारा होना मतलब कि अत्यधेक प्यारा होना चलिया अगले ब्रशन पर आईए यदि वर्शा होती तो फसल अच्छी होती ये किसका उधारण है अपोड भूत, संदिक्द भूत, हेतु हेतु मदभूत या फिर आसन भूत का बढ़ाए चलिये अमर्टेश का एक कॉस्चन बार बार आ रहा है ठीके प्रशन है, मैडम जी हम महापैक लिए जो 17 संचर पर पढ़ा है क्या क्लास सही आपके बता हुआ कोड लगा है हाँ, क्लास जो है सही है, महापैक में 2 साल के बल्रिटी है, सही है ठीके, चलिया यदि वर्शा होती तो फसल अच्छी होती एक क्रिया दूसरी क्रिया पर निर्भर है जब एक क्रिया दूसरी क्रिया पर निर्भर होता है वो कहलाता है, हे तू हे तू मद भूत कल ठीके, आगे बढ़ेंगे अगली प्रश्चन पर आएंगे लड़की नदी में तैर रही है किस काल का उधारन है लड़की नदी में तैर रही है अगर पदबंद बूजा जाए तो तैर रही है मतलब क्रिया पदबंद होगा यहाँ पे और सामानि वर्तमान अपूर्ण वर्तमान क्या होगा राइट आंसर अभी शेक शुक्रिया राइट आंसर क्या हो जाएगा कविता मेरी आंकों कतारा पढ़ने नहीं देरा आज बच्ची है अब उसको बताईए मेरा पढ़ना जरूर है लड़के नदी में तैर रहे हैं सभी को जवाब देना है ठीक है क्या हो जाएगा आंसर रहा है रही है मतलब की अपूर वर्तमान काल नेक्स कोश्चन पर आईएगा नेक्स कोश्चन है अर्थ की द्रस्टी से निम्द शब्दों में से कौन सा शब्द है जो भिन्न है पथ डगर राह धरा अर्थ की द्रस्टी से कौन सा शब्द है जो भिन्न है पत्थ मतलब रास्ता डगर मतलब रास्ता राह मतलब रास्ता और धरा मतलब होता है प्रत्वी तो विकल पे यहाँ पे डी हमारा सही जबाब हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ेंगे हम next question पर आएंगे तो question है दर्शिनी शब्द में कौन सा प्रत्य है यह प्रशन प्रत्य क्यों है पूछा जा चुका है अब आप कैसे बताओगे प्रत्य क्या है प्रत्य जो अंत में लगता है तो प्रत्य के लिए आपको मूल शब्द पहचानना हो का यहां पर दर्शन जो है वो मूल शब्द है दर्शन शब्द हमेशा बहुबचन के अंतरगत आता है और इसमें यह प्रत्य लगा हुआ है अगर आप बोल दोगे निय तो यह गलत हो जाएगा सही जवाब हो जाएगा यह प्रत्य चीक है चलिए अगले प्रशने पर आज पुनर जनम विसर्ग संधी है पुनहा धन जन्म और विसर्ग का रा बन रहा है सही जवाब हो जाएगा विकल्पे पुनर जनम पुनहा धन जन्म विसर्ग का दूसरा नियम विसर्ग का रा बनना कीर्ती का विलोम कीर्ती मतलब होता यश वैभाव उसका विलोम होता है अप कीर्टी देखो यहां पे विकल्प आपको कन्फ्यूस करेंगे लेकिन याद रखो कीर्टी का विलोम हो जाता है अप कीर्टी यश का विलोम अप यश अगले प्रश्णी पर आईए देश भक्त किस तत्पुरु समास का उदाहरन है संबंद करन कर्म या संप्रदान सभी को जवाब देना है देश भक्त जो है वो किस शब्द का उदाहरन है जल्ली से जवाब देजे देश भक्त सम्बंध करन कर्म या संप्रदान तो यहां आप देखेंगे तो देश भक्त देश के भक्त ध्यान से पड़ीगा तो यह कहलाई का संबंध लेकिन यदि यहां पर लिख जाए देश भक्ती देश भक्ती तो उसका समास विग्रह होता है देश के लिए भक्ती क्या होता है देश के लिए भक्ती दोनों में अंतर है हमसे देश भक्त पूछा गया है तो सही जवाब हो जाएगा संबंध तत्पुरुष देश के भक्त चलिए अगले प्रिशने पर आईए पवन शब्द में आपको संधी बतानी है संधी पवन पवन उच्चारण करेंगे अगर आप लोग यहां पर तो पवन क्या हो अब की ध्वनी निकल रही है अब कब बनता है जब ओ का नियम लगता है तो यहां पर क्या हो जाएगा पो धन अन और ये बन रहा है पवन नियम लगा हुआ है अयादी स्वर संधी का विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा अयादी स्वर संधी अगला नियम है आच्छादन आच्छादन क्या हो जाएगा संधी विच्छेद संधी विच्छेद इस प्रेकार करना है कि जो दो शब्द है दोनों से इस आर्था कर्थ निकले आच्छादित चारो ओर से ढखा हुआ चिकples तो क्या हो जाएगा आधन शादन आधन शादन यहाँ पे यह स्वर है और यह व्यंजन है तो स्वर और व्यंजन जब मिलते हैं तब बनता है व्यंजन संधी तो सही जवाब हो जाएगा विकल्प A और यह है आपका व्यंजन संधी का उदारण आधन छादन चलिया अगले प्रश्ण है सराधन जा का संधी रूप क्या है ब जो भी discount चाहते हैं, जो भी application पर enrollment करना चाहते हैं, वो आज ही करेंगे, ठीके, code बताया गया है, Y6046, इसी को ही apply करना है आपको, ठीके, तो सराधन, जाका, संधिरूप, विसर्ग का पहला नियम लगा है, विसर्ग का O बन जाना, सरोज, सर, मैं उत्पन्द होने बाला, सर मतल जब होता है, तालाब, अर्थार्थ, कमल, चलिया, अगले प्रश्ण पर आईए, नमस्ते का संधी विच्छेद, बहुत पूछे जाते हैं, प्रश्ण संधी से, नमस्ते का संधी विच्छेद होता है, नमह, धन, ते, और विसर्ग जो है, वो यहाँ पे, अब विसर्ग का आधा सा बन जाता है, विसर्ग संधी का नियम लगा हुआ है, वह कौन सा समास है, जिसका प्रथम पद संख्या वाची होता है, द्विगू, अव्यई, बहु ब्रही या फिर तत्पुरुस समास, कारक्षिन अद्रश्य होते हैं, अन्तिम पद प्रथान होता है, बहु ब्रही समास, दोनों ही पद प्रथान होते हैं, अव्यई, पहला पद अव्यई होता है, और द्विगू समास जो है, उसका पूर्वपद संख्या वाची होता है, अगला प्रश्न वह कौन सा समा से जिसका पूर्वपद विसेशन होता है द्विगू कर्मधार है द्वन्द या फिर तत्पुर समास वह कौन सा समा से जिसका पूर्वपद विसेशन होता है और उत्तरपद विसेशन होता है विसेशन और विसेशन का योग काली मिर्च काली ह जो मिर्च, चंद्रमुखी, चंद्रमा के समान मुख, ठीके, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, कर्मधारे समास के अंतर गताएंगे ये सभी उदाहरन, अगले प्रशने पे आईए, तो कौन सा शब्द जो है वो द्विगू समास का उदाहरन है, द्विगू समास, यथा श अव्याई भाव समास, तक्ति के अनुसार, अव्याई भाव, भूदान, भूमी का दान, तत्पुरुस समास, पुर्श उत्तम, पुर्शो में उत्तम, ये भी तत्पुरुस समास होगा, सब्ताह सात दिनों का समुह, द्विगू समास, कानन का पर्यावाची शब्द, कानन पुष्प वन मधुकर भ्रत्य बताईए सभी स्टुवेंट जवाब देंगे कानन पुष्प को हम कुसुम कहते हैं मधुकर हम भवरा को कहते हैं भ्रत्य हम सेवक को कहते हैं और अरण्य वन कानन विपिन अटवी कानतार ये सभी शब्द आपके वन के परियावाची होते हैं प्रश्ण है किसी शब्द के पूर्व भाग में जुड़कर जो नया शब्द बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं परिभासा से ही सीधा कॉस्चन आया है सर्वनाम विसेशन उपसर गया फिर प्रत्याए अलंकार में बहुत दिक्कत होती है कोई बात ने अलंकार भी पढ़ेंगे हम ठीके तो जो किसी शब्द के पहले लगकर उसका अर्थ बदल दे उपसर्ग और उपसर्ग जो है वो अव्य कहलाते हैं आविकारी शब्द कहलाते सफाई में प्रत्य बताना है सफाई बताईए मूल शब्द छाटिये फिर बताईए सफाई में हो जाएगा आई प्रत्या है विकाल्प ए नेक्श कोस्चन श्रिंगार रस का इस्थाई भाव जुक व्यूपशा उत्साह हाश्य या रती श्रिंगार रस का इस्थाई भाव रसों का राज्या आप लोग उने पढ़ा होगा जहां प्रेम का वर्णन हो सौंदर्य का वर्णन हो जो अपाई के प्रतीक्षरण में कितने मात्राएं होती है 16, 9, 12, 13 बहुत basic questions हैं जो कहीं न कहीं पूछे आज़ादा जली करा रहे हैं चलिए अराम से कराते हैं जल्दी इसलिए करा रहे क्योंकि आसान प्रश्ण है चौपाई के प्रतेक्षरण में 16 मात्राएं होती है चौपाई जो है वो एक सम मात्रिक्षंद है अंबर रूपी पनघट में डुबो रही तारा रूपी घट अलंकार रूपा कुपमा उत्प्रिक्षा अन्योक्ती एस्टेट की तो अभी आज उमीद थी एस्टेट की डेट आने की अभी तो भी पैसी की आई है टी आरी की कि ये होगा आपका टी आरी का जब एक्जाम है वो होगा साथ जून से पंद्रा जून के बीच ठीक है उन्तीसवा प्रश्ण मैंने लिखा ही है अंबर रूपी पनघट तारा रूपी घड़े तो जहां अपमे और अपमान बिल्कुल एक समान होता है वहा रूपक अलंकार होता है निम्नलिकित में से लोको उक्ती का सही copper चुनना है काठ की हांडी बार बार नहीं चड़ती बताइए क्या होगा सही जबाब काठ की हांडी बार बार नहीं चड़ती बुरे दिन हमेशा नहीं रहते लकडी का बरतन आग से जल सकता है छल कपट का व्योवहार हमेशा नहीं चलता है तो अगर हम इस प्रश्ण को देखेंगे तो सही जबाब हो जाएगा छल कपट का व्योवहार हमेशा नहीं चलता काट की हांडी बार बार नहीं चड़ती है चेंज भी कहेंगे चिके तो दो वर्ण वर्ण मतलब होता है अक्षर तो दो वर्णों को मेल होता है जब जो बिकार होता है वो संधी संधी के तीन भेद स्वर व्यंजन और विसर्ग सबके नियम आपको कंठस्त याद होने चाहिए समास का अर्थ क्या है समास दो या दो से अधिक शब्द मिलकर जब किसी तीसरे नई एवं सार्थक शब्द की रचना करें उसे हम समास कहते हैं संध्षेप व्यास सार या टिप्पिनी बताएं संध्षेप मतलब होता है समास विकल्प is the right answer जिस समास में दोनों बद को छोड़ कर कोई अन्य पद प्रधान हो गंगा धर गंगा धर मतलब गंगा को धरन करने वाले ना तो गंगा यहाँ पर प्रधान है ना धर प्रधान है वलकि विसेश अर्थ निकल रहा है वो है आपका बहुब्रही समास विकल्प c बहुब्रही समास प्रश्ण है संध्षी और समास में क्या समानता है पिवाय क्यों है पूछा जा चुका है संधी और समास दोनों में विच्छीद होता है दोनों में विग्रे होता है दोनों में शब्द संशिप्त हो जाते हैं दोनों में शब्द विकार होता है पताईए संधी और समास जब दोनों ही शब्द जो है वो संशिप्त हो जाते हैं दीप धन उतसव, दीप उतसव गंगा का जल, गंगा जल तो सही जवाब क्या हो जाएगा? विकल्प सी, दोनों में ही सब्द जो है वो संशिप्त हो जाते हैं लोटा डोरी, पिवाई क्यू कौन सा समास होगा? संबंध तत्पुरुस कर्मधार, द्विगू या द्वंद लोटा डोरी बताईए सभी स्टुएंट जवाब देंगे महापैक की जो क्लासिस हैं अभी जो 30 अप्रेल से आपकी क्लास सुरू होने वाली है 30 अप्रेल से छिके? लोटा डोरी मतलब द्वंद समास, लोटा और डोरी, दोनों पद प्रधान सयोजक शब्द का गायब होना सब्द के पश्चात भाग में लगकर जो संबंध, जो तत्वस शब्द थिंपल सा कॉप्शन है ऐसा शब्द जो किसी शब्द के अंत में लगे वो प्रत्य कहलाता है विकल्प डी, प्रत्य अगला प्रशन, घुमकर शब्द में कौनसा प्रत्य होगा? घुमकर, आकड, कड़, रा या अकड बताईए घुमकर में कौनसा प्रत्य होगा? घुमकर, घुमना, मुख्य शब्द, अकड हो जाएगा प्रत्य है पुछा जा चुका है कवी बिहारी लाल किस रस के गवी थे? कवी बिहारी जिनकी एक मात्र रशना है एक ही रश्टा से उन्होंने गागर में सागर भरने का काम किया हुआ है क्या हो जाएगा? कवी जो थे वो श्रिंगार रश के कवी थे कवी की रशना है बिहारी सतसई बिहारी सतसई जिसमें कुल 713 पद संक्लित थे दोहे के पहले और तीसरे चरण में कितनी मात्राय होती है बारा सोला तेरा दस दोहे के पहले और तीसरे चरण में तेरा तेरा मात्राय होती है दोहे का उल्टा होता है सोरठा तीन बेर खाती सोबे तीन बेर खाती है अलंकार बताना है उपमा सिलेश यमक या फिर उत्प्रिक्षा अलंकार तीन बेर खाती सोबे तीन बेर खाती है अलंकार बताना है जहां पर तुलना होती है तो एक शब्द से अलगलग संदर्व में अलगलग अर्था आए यमक शब्दों के आवरत्ती हो अर्थ भिन्न भिन्न हो उत्प्रेक्षा तुलना प्लस कल्पना यमक बेर मतलब फल बेर मतलब समय विकल्प सी यमक अलंकार अगला प्रश्ण अंडे का सहजादा मुहावरे का अर्थ कमजोर व्यक्ति चालाक अनुभवी अनुभवहीन पताई है अंडे का सहजादा जो अभी अभी अंडे से निकला हुआ है क्या होगा इसका राइट आंसर जो अभी अभी अंडे से निकला हुआ है मतलब अनुभवहीन व्यक्ति उसी अपने जीवन में किसी चीज का अनुभव है ही नहीं अनुभवी व्यक्ति कैसे होगा? जो अभी अभी अपने अंडे से निकला हुआ है जो अंडे का सह जादा है वो अनुभव हीन व्यक्ति होगा इसके अर्थ को समझें अनुभव हीन व्यक्ति अम्बू शब्द का परियाए वाची शब्द क्या होगा हवा, आग, जल या फिर आम देखी एक एक नंबर आप लोग के लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है प्रेश्ण पढ़िए थोड़ा सा लॉजिक लगाईए न गलती से मिस्टेक हो गई है न, गलती से मिस्टेक हो गई अनुरंजन, ए नहीं होगा, दी होगा ठीक है, अम्बू शब्द का परियाए वाची शब्द क्या हो जाएगा, जल पानी मतलब होता है अम्बू, ठीक है हवा मतलब अनिल, आग मतलब अनल, आम मतलब आम्र और रसाल सही जवाब हो जाएगा, जल म्रगांक शब्द का परियाए वाची शब्द क्या होगा ठीक है, म्रगांक, म्रगांक लोचन, म्रग, चुधाकर या फिर कलॉल बताये, प्रियंकव पाध्याजी, कई बार आयोग ने भी गलतिया की हुई है तब ही तो उन पर आपत्या लगाए जाती है लोग आपत्यी भी लगाते हैं उस पे, सही आंसर है विकल्प D ठीक है, म्रगांक, मतलब सुधाकर, मतलब चंद्रमा लोचन, मत्रब नेत्र, म्रग, मतलब हिरन, कलॉल, मतलब क्रीडा ठीक है, चलिया, अगले प्रश्न पे आईए विधी शब्दे का विलोम क्या होगा? पूछा जाचुका है ये प्रश्न विधी का विलोम, निशेध, प्रलाए, वियोग या विकल्प कलॉल मतलब क्रीडा, हेलना अच्छा, अम्बू और अम्बुचको, चलिया इसको हम क्लियर कर देते हैं, चीक है, तो यहां से कॉश्चन आया है, चीक है, अम्बू, तो आपको नोट पढ़ा होगा अम्बुच, और अम्बुद, चीक है, तो मैंने क्या बढ़ाया है? जया और दा, चीक है, तो अम्बुच मतलब होता है जल में उत्पन होने वाला, अम्बुज हम कहेंगे कमल को, चीके, और अम्बुद, अम्बुद मतलब होता है जल को धारण करने वाला, तो अम्बुद हम कहते हैं मेघ को, जैसे आप जलज और नीरज मतलब कमल, जलद और नीरद मतलब बादल, बैसे ही अम्बुज और अम्ब अम्बुध मतलब मेग बादल अमबुध मतलब कमल चलिए अचले हम किस प्रश्वन को देख रहे थे हम थे विधी उन जाना निशेद मतलब होता है मनाही При ठीके, प्रलै का विलोव हो जाएगा स्रस्टी, वियोग का हो जाएगा सुयोग, विकल्प का हो जाएगा अनिवार्य, अशुद्ध वर्तनी, महत्व वालमी की पैत्र क्या उज्वल, पताई, और जो भी स्टुडेंट हैं, जो क्लास में अबलेबल नहीं है, ठीके, वो एद की, पहले तो आप लोगों एद की मुबारक बात, सभी स्टुडमों, सर्टुएंट्स जो हैं, आज वियस्ते हैं, उनसे निवेदन है कि वो रिकॉर्ड लेक्श्रूस देखे, कोई भी ता आप कमेंट वोक्स में पूछ सकते हैं, ठीके, उज्वल कैसे लिखते हैं, उत्र, धन, ज्वल, कौन सी संदी है, ब्यंजन, सब्द क्या बनता है, उज्वल, शब्द बनता है, उज्वल, सैयोग नहीं था, वहाँ पे सुयोग था बेटा, सुयोग, सुयोग, पुरोहित में उपसर्ग क्या होगा? पुरोहित, उपसर्ग मतलब एक अव्याय, जिसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीके, उपसर्ग में पुरोहित, तो पुरहा धन, हित, नियम लगा है, यहाँ पे विसर्ग संधी का, यह जो विसर्ग है, यह ओ में परिवर्तित ह हो जाएगा लेके विसर्ग संधी चलिया अगले प्रश्ण पर आईए तो प्रश्ण है सावधानी शब्द में आप लोगों को प्रत्याई बताना सभी जवाब देंगे सावधानी वे प्रत्याई ममता प्रजापती बिलकुल अगर आप लेना चाहती है तो आप आज ही लिजिए एक मेडि में आपका पूरा कोर्स जो है वो detail में पूरा हो जाएगा लेकिन आज ही लेंगे आप तो आपको कम पैसे लगेंगे ठीके, कोड आपको मेरा ही लगाना है जिससे आपको मेरी क्लासिस मिले शावधानी अरे बाबारे सब लोग आने आने क्यों कह रहे हैं शावधानी आनी प्रत्य कहते हो जाएगा जब मुल शब सावधान है मैंने क्या बताया है कि पहले मुल शब्द देखो तो सावधान धन ई तो ए होगा ना अंसर ए होगा ना अंसर शावधान धन ई तो प्रत्य उपसर्ग के लिए पहले आप लोग को मुल शब्द पहचानने है चलिए next question निम्दलिकत में जे कौन सा शब्द जो है उपसर्ग रहित है जिसमें उपसर्ग है ही नहीं आसन, आकार, आनन्द या फिर आरोहन बताईए आकार, आसन, आनन्द या आरोहन बबीता जी, सिविल कोट की एक्जाम डेट अभी नहीं आई है ठीके, अब यहाँ पे कार मूल शब्द है, नन्द मूल शब्द है, रोहन है, लेकिन आसन कोई मूल शब्द नहीं है आंसर हो जाएगा उपसर्ग रहत शब्द विकल्प ए, क्यूंकि उपसर्ग के लिए हमें पहले मूल शब्द भैचानना है, तो आसन में कोई मूल शब्द नहीं है यह छोटे-छोटे जो कॉश्चन जो हमें आसान लगते हैं न, कि बर हम गलतियां इनहीं पे आके करते हैं ठीके? चलिए, अगले पिरशने पे आईए, द्वंद समास का उदाहरन, द्वंद, प्रत्यक्ष, सीतोष, मन चाहा, गौशाला बताएए द्वंद समास, प्रत्यक्ष, प्रतिधनक्ष चीके? आप जो भी स्टुडेंट एस्टेट की तयारी कर रहे हैं वो लेंगे जनक बैच चीके? सीतोष्ण, सीतधनोष्ण, ठन्ड़ और गरम आपस में विलूम भी है चीके? गौशाला, संप्रदान तत्पुरु समास, मन चाहा, मन से चाहा, करन तत्पुरु समास, प्रत्यक्ष, अव्यईभाव समास चलिए, नेक्स कोश्चन, गंभीर का विलूम शब्दे क्या हो जाएगा? सरार्ती, उत्पाती, वाचाल या सतर्क कई बार जो प्रश्ण होते हैं, वो हमारे विकल्प पराधरित होते हैं सौरी, मैंने गलत बोल दिया, कई बार जो उत्तर होते हैं, वो विकल्प पराधरित होते हैं चीके, आपका जो एस्टेट पेपर वन है, उसमें सहित नहीं आता है, एस्टेट पेपर टू में सहित आता है ममता जी, जनक में दोनों पेपर हैं, अभी मैं आपको दिखाऊंगी, चीके, चलिए वाचाल, वाचाल मतलब बहुत अधिक बोलने बाला, और गंभीर्ज मतलब जो शांत सुभाव का हो नेक्स्ट कॉश्चन पे आईए, योगरूण शब्द कौन सा है, योगरूण, नीला, धैर्यवान, पितामबर या कमल, बताईए योगरूण, नीला, धैर्यवान, पितामबर या फिर कमल, योगरूण, चीके, तो मतलब जिससे कोई विसेश रथ निकले नीला क्या है रूण धैरवान योगिक पितामबर मतलब कृष्ण जी चीगे तो ये हो जाएगा आपका योग रूण इला प्रत्या से बना शब्द पूछा जा चुका है फेनिल, हटीला, जमीला, तमिल बताएएँ धान से विकल पढ़ना सब इला प्रत्या से बनता है, हट इला Next question, मुख रूपी चांद पर राहू भी धोखा खा गया, अलंकार बताना है मुख रूपी प्रीती कुमार महापेक पे सारी क्लास इस मिलेंगी, महापेक पे सारी क्लास आयाची भी और जनक भी मुख रूपी चांद पर राहू भी धोखा खा गया, सिलेश, यमक, अनुप्रास्त अब लिखाई है मुख रूपी चांद पर तो क्या होगा? चांद को और मुख को एक जैसा एक समान बताया गया है तो हो जाएगा आपका रूपक अलंकार विकल्पडी, यमक कौन कह रहा है? यमक में तो शब्दों की आवरत्ती होती है न? यहाँ पे तो होगा रूपक अलंकार तो पहले प्रश्ण पर तो प्रश्ण है यहाँ से यह कथा शब्द का परयाइवाची क्या है? कथा शब्द का परयाइवारता, कौमदी, व्रतांत, या फिर बात, चीत सभी को जवाब देना है चलिए शीला जी शीला जी होसला बनाया रखिए, सब का धान रखिए भगवार उनकी आत्मा को शांती दे आप थोड़ी से अभी अपने परिवार का संबल बनिए, सहारा बनिए चलिए अब तो प्रश्ण है यहाँ से हमारा कथा शब्द का परयाइवाची शब्द क्या होगा? तो बारता मतलब होता है बातचीत व्रतांत, कौमदी तो आपने पढ़ा होगा कि चांदिनी मतलब होता है कौमदी और यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा व्रतांत यहाँ पर व्रतांत जो शब्द है वो कथा का परयाइवाची शब्द हो जाएगा विकल्प C is the right answer कथा जिसको आप कहानी कहोगे तो कहानी को ही हमने यहाँ पर व्रतांत का नाम दे दिया कौमदी मतलब होता है चांदिनी विकल्प C is the right answer चलिए अगले प्रिश्णे पर आईए तो प्रिश्ण है जहां सूमती धान से पढ़िएगा जहां सूमती तह संपति नाना जहां कौमती तह विपति निदाना इस पद में कौन सा रस हो जाएगा करुण रस भयानक श्रिंगार या फिर सांत शभी को जवाब देना है जहां सूमती तह संपति नाना धान से पढ़िए प्रश्ण जहां सूमती तह संपति नाना जहां कुमती तहे विपती निदाना पद में कौन सा रस है करुण भयानक श्रिंगार या फे सांत रस्ट तो अगर यहां पर हम देखेंगे तो जहां कवीता में शोक का वर्णन है करुण हो जाएगा जहां भै का वर्णन है भयानक जहां प्रेम का लेकिन यहां पर जो है तो यहां पर जो रश है वो होगा सांथ रश विकल्प D is the right answer next question पर आईए तो next question है भास्ता सिख्षक में क्या होना चाहिए व्याकरण का ज्यान, सुंदरलेक, विशे और मुल्यांकन विधियों का ज्यान या फिर रश्याइनों का ज्यान होना आपको भी पता है कि जो आपका estate है उसमें आपको 30 नम्मर का art of teaching से भी questions पूछे जाने हैं जो कि आपके आलुक्षर पढ़ा रहे हैं सुभी 10 बजी उसकी class होती है भासा सिख्षक में होना आवश्यक नहीं है नम्रता सुन्दरम जी अगर आपको concept पता है तो आप YouTube से पढ़ सकते हैं अगर आपको concept नहीं पता है तो आप खरी सकती है महापैक लेनी की जुरुत नहीं है आप बैच ही करे लिजे ठीके तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सुन्दरलेक ठीके यहाँ पर आंसर हो जाएगा सुन्दरलेक्यों की प्रश्ण पूछा है भासा सिख्षक में होना आवश्यक नहीं है ठीके आवश्यक नहीं है तो प्रश्ण के हिसाब से हम विकल्प B पे टिक करेंगे सुन्दरलेक ठीके अगर यह प्रश्ण पूछा जाता कि भासा सिख्षक में क्या होना आवश्यक है तब आप बताते की विशेव मुल्यांकन विधियों का ज्यान लेकिन नहीं है पूछा है तो सुन्दरलेक हम उस पे टिक करेंगे ठीके रश्यक नहीं हो जाएगा व्याकरन का भी अनिवारे हो जाएगा विशे का मुल्यांकन भी अनिवारे हो जाएगा ठीके अब यहां पे अगर हम देखें तो सुन्दरलेक जो है वो अनिवारे नहीं विकल्प B, बैसे तो रशायनों का ज्ञान भी अनिवार नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर आप विज्ञान के विश्य बनने, तो उसके हसाब से विकल्प सही हो सकता है, सुन्दर लेक जो है वो गलत हो जाएगा, ठीक है, अगर हम विकल्प पे ध्यान दें तो हम विकल्प के ह कॉस्ण यहां से हो जाएगा, प्रतियक शब्दों में कौन सी संधी होगी, तो सबसे पहले आपको यहां पर हम लिखेंगे, संधी, खुनी चाहिए, आयादी संधी, यन संधी, व्रद्धी संधी, या फिर गोण संधी, तो संधी पूछा जाएग, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले संधी विच्छेद करना है फिर संधी का नियम लगाना प्रीति गुपता जी अगर हम विकल्प को देखें तो हम सुन्दर लेक पर टिक कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर हम देखें कि प्रतिक शब्द में कौन से संधी होगी तो संधी विच्छेद क्या हो जाएगा प्रती धन एक ठीके अब यहाँ पर आप लोगो नियम लगाना है ठीके नियम लगाना है कैसे प्रथम का अंतिम ध्वती का प्रथम तो ई के बाद कोई भी भिन स्वर आ गया तो यहाँ बन रहा है और यहाँ जो नियम है यह यहन स्वर संधी का नियम है तो विकल्प जो भी है वो हमारा सही जवाब हो जाएगा ठीके चलिए प्रश्ण में है हिंदी का प्रथम मौलिक अपन्यास के से महा नाना जाता है यहाँ पर अपन्यास की बात की गई है नूतन ब्रह्मचारी तितली त्यागपत्र या फिर परिक्षगुरू तो जो भी स्टूरेंट्स हैं जो लिटरेचर पढ़े हुए है पढ़ा हुआ है ठीके ब्रह्मचारी का पढ़ा हुआ है तितली जैशेंगा प्रशाद पढ़ा हुआ है त्यागपत्र जीनिंद्र कुमार पढ़ा हुआ है लेकिन हम से प्रशन पूछा गया हिंदी का प्रथम मौलिक उपर न्यास कौन सा होगा तो प्रथम मौलिक उपर न्यास हो जाएगा परिक्षा गुरू जिसके लेखक हो जाएंगे परिक्षा गुरू लाला श्री निवास ठीक है चलिए वेल डान अब्रिवन नेक्स कोश्चन पर आईए तो कोश्चन है मैंधक शब्द का तत्सम रूप क्या हो जाएगा तत्सम शब्द ऐसे शब्द जो संसृत से जियो केते हो हिंदी में आ गए हैं उन शब्दों को हम कहेंगे तत्सम शब्द ठीक है और तद्भ अलूक हो जाएगा उलू ठीक है कंदुक मतलब होता है गैन मुस्ठी हम कहते हैं मुठी को ठीक है तो राइट आंसर हो जाएगा मंडूक ध्यान दीजी ये जितने भी शब्द हैं उस सभी तत्सम शब्द हैं उलूक हम उलू को कहते हैं कंदुक मतलब होता है गैन जिसको आ अब next question पर आईगा, तो next question है, निश्रत में आपको संधी बतानी है, बहुत आसान प्रश्ण है, दिये गए शब्द में संधी बताईए, वही प्रिक्रिया है, अगर आपसे संधी पूछा जा रहा है, तो सबसे पहले आपको संधी विच्छेद करना होगा, ठीक है, स्वर, व विसर्ग संधी, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका, विसर्ग संधी, ठीक है, चलिए, अगेन हम आएंगे, हमारे next question पर तो question है, निम्दलिकित में से कौन सा शब्द जो है, वो कृदंत प्रत्याय से बना हुआ है, अब कृदंत प्रत्याय क्या कहलाते हैं, ऐसे देखो प्रत्याय होते हैं दो प्रकार के, पहला तदित प्रत्याय दूसरा कृदंत प्रत्याय, तदित प्रत्याय ऐसा प्रत्याय जो संध्या सर्विनाम विसेशन की अंत में लगता है, कृदंत प्रत्याय ऐसा प्रत्याय जो क्रिया की अंत में लगता है, तो पहले तो आप वाचक संग्या रंगीला ठेकिंधा भाव वाचक संग्या क्रिपा से बनगया क्रिपालु दूध दूध द्रव्य वाचक संग्या दूध से बन गया दुधारू लेकिन बेचना क्या यह एक rocket क्रिया की आंत में प्रत्यय लगता है purity तो यहाँ पर विकाव जो और वो क्रदंत प्रत्याई की अंतरकत आजाएगा ठेक है चलिया प्रशन है आप लोगों से घंआनंद किस धारा विशेश के प्रमुक कवी थे है गाननंद जिनको हिंदी साहित्य में प्रेम के पीद का कवी कहा जाता है जिनको जवादानी का दावा रखने वाले पहले कवी कहा जाता है घनानंद जो की मोहमद शहरंगीले के दर्बार में मुंशी के पत पर कारे रथे उसके बाद अपनी वहां की नर्तकी सुजान से अलगाव के बाद वो ब्रज जा गए और रशनाय लिखने लगे और जो घनानंद थे वो रेती काल के रेती मुक्त कावेधारा के अब हो जाएगा विकल्प सी प्रश्न है उपसर्ग रहत शब्द बताना है उपसर्ग रहत शब्द क्या होता है ऐसे शब्द जिसमें उपसर्ग है ही नहीं ठीके पराभाव अत्याचार दुर्गम या फिर गुडवाव नो डाउट हम जब भी उपसर्ग प्रत्याय पढ़ना होगा उसका जो मूल शब्द है वो हमें पता होना ची जैसे पराभाव जिसमें उपसर्ग है अत्याचार अतिधन आचार से बनेगा दुर्गम दुह धन गम से बनेगा गुडवान जो शब्द है उसमें प्रत्याय लगा हुआ है तो विकल्प जो डी होगा सही ज आंसर ठीक है चुल यह वेरी गुड एवडिवन अगर हम प्रश्न देखें दसवा ग्यारवा प्रश्न तो ओट के मोह में जीरा कार्थ क्या हो जब हमारी माँ हमें कुछ खाना देती है कुछ बहुत इंट्रस्टिंग सा बनाती है तो भाई वेन आपस में लड़ते के थी कि म बहुत आदे खाने वाले को बहुत का मिलना मतलब कह सकते हैं अत्यंत अल्प मात्रा में वस्तू का मिलना चीक है तो राइट अंसर क्या हो जाएगा यहां पर विकल्प बी झाली सबस्राइब को बेंग भाईब कैसे के चाइब कंपे वा-गा-ठाभ, भाभ, पर, भाई त ठीक है? ठीक है? तो अब नेक्स कॉश्चन पर आएंगे? नेक्स कॉश्चन है, हमारा फनिश्वर नाथ रेणू लेखक किसके लेखक है? फनिश्वर नाथ रेणू जो है, वो किसके लेखक है? गबन, गीतानजली, मैलाचल का माईनी बहुत आसान सा प्रशने पढ़ा हुआ है गबन, प्रीमशन की रशना है, गीतानजली जो है वो रमीनना टैगोर की रशना है, जिसके लिए उनको नोबल प्रुसकार दिया गया था मैलाचल जो है, फनिश्वर जी की है, कामाईनी जो है, वो जैशन का प्रशाद की रशना है ठीक है? चलिए एसे शब्द जिससे एक से अधिक शंख्या का बोध हो, वो कहलाता है बहु बच्चन शब्द हिंदी में केवल दो ही प्रिकार की बच्चन होते हैं अच्छे लेखक, कौन सी क्रतिया, अपनी मातर भाशा, या फिर अन्यदेश तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? अपनी मातर भाशा, मातर भाशा जो है वो हमारा एकवतिन शब्द के अंतरगत आजाएगा अच्छी लिखा हुआ यहां पर यहां पर आफ देखेंगे यहां देखेंगे तो विकल्प यहां पर हम सही देंगे विकल्प सीको फिनक्स क्वोष्शन पर आ जाएंगे एक नागिन और पंख लगाई लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है एक नागिन और उपर से उसके पंक भी है इनागिन के पंक लग जाना एक दोश के साथ दूसरे का जुड़ जाना अत्यधिक जहर चड़ना इन में से कोई नहीं सभी को जबाब देना है तो एक दोश के साथ दूसरे दोश का जुड़ जाना विकल्प B is the right answer नेक्स कॉस्चन पर आईए नेक्स कॉस्चन है अंदर अंदर कढ़ाई में गुड़ पकना अंदर अंदर कढ़ाई में गुड़ पकना चीक है गुप्त मंत्रना अपने में सीमित होना ग्यान होना या काम ना आना ठीक है मतलब गुप्त मंत्रना होना आपस में ही बाते होना विकल्प यहां पर सही हो जाएगा ए चलिए नेक्स कॉस्चन पर आईए तो कॉस्चन है रंग में भंग होना क्या होगा इसका राइट आंसर रंग में भंग होना रंगों में भंग मिल जाना रंग का डिबबा विखर जाना उल्लास में बिगन पढ़ना या रंगीन तश्वीर खराब हो जाना ठीक है रंग में भंग होना मतलब उल्लास में बिगन पढ़ना विकल्पस्ती हमारा सही जवाब हो जाएगा उल्लास में बिगन पढ़ना नेक्स कोश्चन पर आईए तो कोश्चन है यहां से ध्यान से पढ़िएगा प्रश्न क्या होगा जब रा किसी व्यंजन की पीछे लगता है तो उसे वर्ण का इस्थान का ध्यान से सुने का प्रश्न क्या है जब रा किसी व्यंजन के पीछे लगता है तो उसे वर्ण का स्थान कहा में लेगा उपर, नीचे मध्य या प्रारंब, बताए Question समझो थोड़ा सा लॉजिक लगाओ निर्धन धन, ठीक है, तो ये रा कहां लग जाता है, उपर लग जाता है, सब्द बन जाता है, निर्धन तो ये रा कहां लगेगा, उपर, तो विकल्प A हमारा सही जवाब हो जाएगा ठीक है, विकल्प A is the right answer, रा जो है निर्धन, ये हमेशा उपर लगता है, ठीक है चलिए, नेक्स कॉस्चन पर आईए, तो कॉस्चन है, बर्बर शब्द का विलोम क्या हो जाएगा, बर्बर का उल्टा बताईए, सब है, बुरा, दुस्ट या फिर अत्याचारी, बर्बर शब्द का विलोम शब्द, तो यहां अगर हम देखेंगे, तो बर्बर जिसको हम कह सकते हैं, दुस्ट टाइप से, अब बुरा बताना है, तो वो हो जाएगा, शब्ध है, विकल्प A is the right answer, चलिए, ने संदलिकत युगमों में से कौनसा युगम जो है, वो गलत है, ध्यान से देखेगा, गलत है, रास्ता नापना, आकलन करना, रग रग जानना, अच्छी तरह से परिशित होना, लोहा लेना, सामना करना, शैतान के कान काटना, बहुत चतुर होना, बताईए, कौनसा जो गलत है, बताईए, सभी को जवाब देना है, सभी स्टुडेन, उन्नीश्वा प्रश्ण देखो, रास्ता नापना, मतलब आकलन करना, बिल्कु सही होगा, रग रग जानना, मैं तुम्हारी रग रग से वाकिफ हूँ, अच्छी तरह से परिशित होना, लोहा लेना, वही होता है, दुश्मनी मोल लेना, या फिर सामना करना, लेकिन शैत कान काटना मतलब हो जाएगा, बहुत चतर होना, ठीके, तो विकल्प यहाँ पे हम डी को सही मानेंगे, ठीके, विकल्प डी सैतान की कान काटना मतलब होता है, जग डालू होना, चलिए, नेक्स कॉस्टिन पर आईए, तो नेक्स कॉस्टिन हो जाएगा, यहां से, बोलना क कोशल में सरवाधिक महद्विपूर्ण क्या है रास्ता नापना समय वितीत करना नहीं होगा ठीक है आकलन करना उसका एक अर्थ ले लेगा आकलन करना ठीक है चलिए बोलने की तेजगती समझकर बोलना शुद्ध उचारण या फिर आखो देखा वर्णन तो ऐसा बहुत सारे लोग हैं इंक्लूडिंग मी मैं भी कभी कभी किस किसी किसी शब्दे का सुद्ध उचारण नहीं कर पाती तो यहां पे बोलना कोशल में जो सरवाधिक महद्विपूर्ण है वो है सुद्ध उचारण विकल्प सी को हम सही मानेंगे शुद्ध उचारण ठीक है चलिए नेक निश्चन शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है उपसर्ग मतलब ऐसे सब्दांस जो किसी शब्दे के पूर्व में लगकर उसका अर्थ परिवर्तित कर दें अब निश्चन अगर हम यहां पे दिखेंगे तो सही जो उपसर्ग होगा वो होगा निश्च ठीक है यह जो है यह संस्रित का है और नहीं कोई उपसर्ग नहीं है राइट आंसर हो जाएगा निश्च उपसर्ग निश्च धन छल से बना है तो अगर ऑप्शन में यह है तो इस पे टिक करेंगे अगर डी दिया है तो डी लेकिन अगर बी और डी दोनों दिये है तो हम डी पे टिक करेंगे चिक है विकल्प D is the right answer चलिए नेक्स कॉस्चिन पर आईए तो कॉस्चिन है आपको बताना है सैयुक्त वाक्य का यहां पर आपको चेन करना है सैयुक्त वाक्य वह परिश्रम करता है परंतु त्रेन नहीं होता फल सदैव धोकर खाना चाहिए जहां से भी संभवो घ घर के लिए अच्छा नौकर लाकर दो इन परोसे के आने से हमरे साथ उनके संभण अच्छे है सैयुक्त वाक्य आपको बताना ध्यान से पढ़िए सभी विद्यार्थी वाक्य किसी परिक्षाओं में प्रश्ण पूछे जाते हैं फल सदैव धोकर खाना चाहिए यह कैसा ह साधारन वाक्य है जहां से भी संभवों घर के लिए अच्छा नौकर लाकी दो यह मिश्र हो जाएगा ठीकिन परोसियों के आने से हमारे साथ उनके संभंद अच्छे नहीं नहीं है तो यह भी मिश्र के अंतर गताएगा राइट आंसर हो जाएगा वह परिश्रम करता है ठ नयुक्त वाक के विकल्प A is the right answer ठीक है चलिए नेक्स कोश्चन पर आएए तो कोश्चन है यदि छात्र की खालिस्तार इंद्रों में दोश है तो वह ना भासा सीखता है ना अपने मनों भावों को व्यक्त कर सकता है पठन द्रश्य या फिर श्रवण बताएगा यदि छा द्रश्य इंद्रियों में दोश है तो वह ना तो भासा सीख सकता है और ना अपने मनों भावों को अभी व्यक्त कर सकता है अगर वो सुन नहीं सकता तो वो पढ़ सकता है तो वो भासा तो सीख सकता है ठीक है मतलब पढ़ के सीख सकता है लेकिन अगर उसको दिखाई ना ना तो वो भासा सीख सकता ना वो अपने मनों भावों को व्यक्त कर सकता है तो विकल्प के आधार पर हम यहाँ पर द्रश्य को सही मानेंगे चलिया नेक्स कॉस्चिन पर आजाईए राम आया भाई से मिला और तुरंत लोड़ गया यह वाक्य जो है किस प्रिकार का है मिश् करना राम आया कि राम आया भाई से मिला और तुरंत लोट गया राम आया एक भाई से मिला दूसरा वाक्य तुरंत लोड़ गया तो यहां पर यहां पर pinned के हैं उसमें किस प्रेकार का पाक्य है अब यहां पर आपको एक साथ सर्वनाम भी बताना है वचन भी बताना कारक्षिन भी बताना है ध्यान से देखेगा क्या लिखा है यहां पर ध्यान से अन्य पुरुष चीके बहु वचन संप्रदान अन्य पुरुष एक वचन देखो मध्याम पुरुष मतलब तुम तो अन्यपुरुष ये तो हमें समझ में आ गया ठीक है क्यूंकि उसके लिए तीसरे के बारे में बात हो रही है और ये आम उसके लिए है तो ये जो है वो बहुबचन के अंतरगत आएंगे ठीक है अन्य पुरुष ये आम उसके लिए है अगर लिखा होता यह आम तब हम कहते एक बचन लेकिन ये आम तो ये अन्य पुरुष बहुबचन संप्रदान कारख की अंतरगत आएंगे विकल्प ए अगर यह आम उसके लिए है, यह आम होता, ठीक है, तब आप कह सकते थे एक बचन, लेकिन यह आम उसके लिए हम इस पर concentrate करेंगे, तो इस हिसाब से हम बहु बचन पर टिक करेंगे, विकल्प ए पर टिक करेंगे, ठीक है, चलिए अब, next question पर आईए, तो अन और अधिकार की स संधी से कौन सा शब्द बनेगा, अन और अधिकार की संधी से, पताए, शुद्ध शब्द, प्रीती जी समझ गए न, आप मेरी बाती, अगर यह होता, ठीक है, क्यूंकि यह और वे, यह बो शब्द हैं, जो बहु बचन के अंतर गताएंगे, चलिए, अन और अधिकार की स अंधी से क्या बनता है, शुद्ध शब्द क्या होता है, अनाधिकार नहीं होता है, शुद्ध शब्द होता है, अनधिकार, जो अन और अधिकार से बनता है, ठीक है, अनधिकार होता है, शुद्ध शब्द, अनधिकार, चलिए, अनामी का कहना है, उनके लिए होता, तो हो अगर यहां पर होता यह यह आम तब आप कहते एक बचन लेकिन यह आम है ना तो यह बहु बचन की अंतरगत आएगा तो हम बताएंगे अन्य पुरुष बहु बचन सम्प्रदान का रख ठीक है उपर्युक तो उपसर्ग का चेन करना है अती क्लांत में कौन सा उपसर्ग है बहुत आसान है अती उपसर्ग है अती पूर्व में लगा है उपसर्ग के अंतरगत आएगा हे रुक शब्द का परियावाची क्या होता है बताईए कार्थिके इंद्र सुरेश या फिर विनायक हे रुक सभी को जवाब देना है हे रुक का परियाई वाची शब्द क्या होगा देखिए बहुत सारे प्रश्ण जो है जो हमें आंसर दो पता है लेकिन हम विकल्प देख के अक्सर कन्फ्यूज हो जाते हैं तो हमें concentrate करना है उस प्रश्ण पर थोड़ा चा टाइम देना है एकदम से जल्दवाजी ने करनी है ठीके अब जैसे आपने पढ़ाओ कार्थिके हम कहते हैं सडानन को सडानन होता है कार्थिके का परियावाची उनको भवानी नंदन भी कह सकते हैं इंद्र को हम पुरंदर क कहते हैं विडोजा कहते हैं कौशिक कहते हैं सुरेश हम इंद्र को कहते हैं और गडपती जी को कहा जाता है हे रुक ठीके गड़ेश जी को कहा जाता है हे रुक और विनायक जो है वो गड़ेश जी का परियावाची हो जाएगा तो विकल्प यहां पर डी सही जवाब हो ज से 23 प्रश्न पूछा गया है यदि छात्र की खालिस्तान इंद्रियों में दोश है तो वह ना भासा सीख सकता है और ना अपने मनों भावों को अविव्यक्त कर सकता है पठन इंद्रियों में दोश है द्रश इंद्रियों में दोश है या स्रवाड इंद्रियों में दोश है बताईए, आपको क्या लगता है, मुझे लगता है इहाँ पर दरश्य इंद्रियो, यदी छात्र की दरश्य इंद्रियो में दो शे, तो वह न भासा सीख सकता है और ना अपने मनुभावों को, नहीं नहीं मुझे ये गलत लग रहा है पठन इंद्रिया नहीं है श्रवाण इंद्रिया नहीं होगा श्रवाण इंद्रियों में वो एजी लिए अपने मनोभावों को व्यक्त कर सकता है यह कॉश्चन गलत लग रहा है ना देखो पठन तो हो गई नहीं ठीक है पठन तो हो हो गाई नहीं द्रश्य ऐसे कि वह अपने मनुभावों को व्यक्त भासा तो वह सीख सकता है हमने पढ़ा हुआ है ब्रेल लिपी तो आंसर में हम देख सकते हैं वैसे कोई नहीं पर टिक कर दो ऐसी सिचुएशन में ऐसी को सिचुएशन में हम क्या करेंगे मुझे यहाँ पर सही इसको आप लोग करना होगा हम टिक करेंगे क्योंकि आपने प्रीति गुप्ता जी अगर आपकी मतलब किसी की श्रिवाण इंद्रियों में दोश है तो वह अपने मनुभावों को तो व्यक्त कर सकता है न ठीके तो यहाँ पर क्या होगा कि अगर जैसे म मैं सुनने सकती लेकिन मैं चीजों को पढ़की उसको मैं समझा सकती हूँ ठीके तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा इन मैं से कोई नहीं ठीके तो यहाँ पर हम टिक करेंगे विकल्पड़ी जितेंद्र जी मैं आपकी बात समझ रही हूँ मनुभाव जो है बोलकर व्यक्त कर सकते हैं मैं आपकी बात समझ रही हूँ लेकिन ये भी उसका सही उत्तर नहीं होगा सही उत्तर होगा इन वैसे कोई नहीं ठीके तो हम विकल्पडी को टिक कर सकते है ठीके चलिया नेक्स म एक बार ख्रॉस शेक भी कर लोगी कौश्चन है कौन सा शब्द भिन अर्थ और प्रकर्टी का है बताए कौन सा सब्द है जो भिन अर्थ और भिन प्रकर्टी का है सनातन छिरंतन शाश्वत या फिर अधुनातन सनातन धर्म मतलब सद्यों से चिलाने वाला चिरंतन मतलब होता है सदाइस्थाई रहने वाला ठीके शाश्वत मतलब भी सदा रहने वाला यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा अधुनातन अधुनातन मतलब होता है आधुनिक से जो बिकल्प है वो हमारा सब सही जववाब हो जाएगा ठीक है चलिए नेक्स कॉस्टिन पर आईए तो नेक्स कॉस्टिन है हमारा शुद्ध वर्धनी आपको बताना है इंपोर्टेंट है वर्धनी से प्रशन पूछे जाते हैं हां जी यह जो है यह हमारी 80 नंबर की ही क् पर तो समवत किस प्रिकार लिखा जाता है बताईए समवत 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 या समवत सभी को जवाब देना है शेशन को लाइक एंड शेयर एंड हमारी यूटूब चैनल को सब्स्राइब करना है और जो भी स्टूडेंट है ठीक है जो रेगुलर क्लास में नहीं आ रहे है वो अगर आप क्लास में लाइब नहीं आ पा रहे हो तो recorded lectures देखिए चीक है और हमारी 20 अप्रेल को एक marathon क्लास होने वाली है 20 अप्रेल को 10 से 1 बजे तक हम literature पढ़ेंगे 4 से 7 हम पढ़ेंगे grammar तो सभी लोगों को इन classes में जरूर रुकना है शनिवार 20 अप्रेल चीक है और यहा पर right answer क्या होजे एक विकल्पे सम्वत विक्रम सम्वत विकल्प ए इस दर right answer चलिए next पर आईए next question है किस क्रेमांक में विध्धुत का पर्याइवाची नहीं है विध्धुत मतलब होता है बिजली बिजली का पर्याइवाची नहीं है बताईए क्या होगो right answer चपला तड़त या फिर सोदामिनी बताईए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो चपला मतलब इसली दामिनी, सोदामिनी राइट आंसर हो जाएगा कोदंड चीक है, कोदंड हम कमल को कहते हैं और कोविद हम विद्वान को कहते हैं चीक है, चलिया कंधा जो शब्द है, उसका तत्सम शब्द क्या होगा वही प्रिक्रिया है, तत्सम शब्द जो संस्कृट का शब्द हो देखो, आपको कॉश्चन का आंसर आप लोगो पता है लेकिन क्या होता है, कई भार हमारे एक्जाम में विकल्प ऐसे आ जाते जो हमें काफी जादा confuse कर देते हैं तो विकल्प पे गौर करेंगे कंधा का तत्सम रूप होता है इसकंध विकल्प भी इस दा राइट आंसर इसकंध चलिए नेक्स कॉस्चिन पर आईए तो कॉस्चिन है निमिश शब्द का पर्याइवाची शब्द क्या होगा प्रिकाश सभी स्टुडेंट जिद्धे भी स्टुडेंट लाइफ देख रहे हैं सभी जवाब देंगे हमारी प्रश्ण का निमिश का पर्याइवाची क्या होता है प्रिकाश पूर्ण शिद्र या फिर शब्द आप लोगों ने पढ़ाओगा निर्निमेश पलके जपकाना निमिश का पर्याइवाची आपको बतारध्यान से देखिए थोड़ा सा लॉजिक लगाईए सभी स्टुडेंट आपने पढ़ा होगा ना ब्लिंक करना पलके जपकाना वेरी गुड एक छड़ हमारी पलके जपकती ये ब्लिंक करती है ऐसे ऐसे चलिए नेक्स पर आईए तो नेक्स कॉश्चन है आपका शिल्प गताधार पर दोहे का वी प्रीचंद कौन सा है बहुत परिक्षाओं में पूछा गया है ये रोला चोपाई सोठा या फिर बर्वे ठीक है तो यहाँ चलिए सबकी मात्राएं बता देते हैं यहाँ पर आप देखेंगे तो बर्वे बारा और साथ होती है ये होती है सोला रोला होता है चौबिस चलिए नेक्स कॉश्चन पर आईए नेक्स कॉश्चन है तत्सम शब्द में तत किस भाशा से लिया गया है तत्सम शब्द पाली प्राक्रत वैदिक संस्कृत या केवल संस्कृत तत्सम शब्द मैं तत्किस भाषा के लिए आया है बताईए तत्सम शब्द मैं ठीके क्या हो जाएगा सिर्फ संस्कृत पे हम टिक करेंगे विकल्पडी इस दा राइट आंसर किस क्रमांग का शब्द जो है तदभाव शब्द है तदभाव शब्द जो संस्कृत का हिंदी में परिवर्थित रूप कूप वरतिका काक या फिर कपूत तो यहां अगर हम देखें तो कूप वरतिका काक या कपूत बताईए सबी को जवाब देना है, बहुत आसान प्रश्न है, कूप मतलब कुवा, व्रतिका मतलब बाती, काक मतलब कुवा, कपूत होता है कुपुत्र, चीके, कपूत क्या हो जाएगा कुपुत्र, कुवा, बाती, और कुवा, चीके, एस्टेट का एक्जाम कब होगा, एस्टेट का एक्जाम मही में हो सकता है, 34 एक बार और बता दीजिए, 34 वा, प्रश्न पूछा गया है, सिल्प गत आधार पर दोहे का उल्टा क्या होता है, तो दोहे का उल्टा होता है, सोर्था चंद, विकल्प सी हमारा राइट आंसर मुझसे उठा नहीं गया यह प्रश्ण परिक्षा में पूछा जा चुका है मुझसे उठा नहीं गया वाक्य में कौनसा वाच्छे होगा क्रत भाव या फिर कर्म वाच्छ पताएए मुझसे उठा नहीं गया क्रत भाच्छ मैं नहीं उठा कर्म वाच्छ मेरे द्वारा नहीं उठा गया भाव वाच्छ मुझसे नहीं उठा गया चीगे तो विकल्प भी हमारा यहां से सही जवाब हो जाएगा नेक्स कॉश्चन पर आईए जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके ध्यान से पढ़िएगा प्रश्न वाक्यांस पूछा गया है जो बाणी के द्वारा व्यक्त ना किया जा सके उसको हम क्या कहेंगे सभी को जवाब देना है जो बाणी द्वारा ना व्यक्त गया उसको हम कहेंगे आ निर्वच्निय विकल्प यहां पे भी सही जवाब हो जाएगा चलिया नेक्स कॉश्चन पर आईए तो कौनजा शब्द अहाली की 6-8 परिक्षा में पूछा जा चुका है कव्यत्री किस प्रिकार से लिखा जाता है कवी का इस त्रीलिंग शब्द होता है कव्यत्री कव्यत्री हम लिखते हैं ऐसे कव यत्री कव यत्री विकल्प डी इस दा राइट आंसर चलिया है नेक्स कॉश्चन पर आईए इंद्रानी शब्द का परियाए वाची क्या है इंद्रानी राधा गोरी सची या फिर रमा इंद्र का इस त्रीलिंग हुआ इंद्रानी राधा जी गोरी जी सची या फिर रमा तो राधा नहीं होगा गोरी भवानी रमा लक्षमी सची इस दा राइट आंसर तो विकल्प सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ठीक है चलिया नेक्स कॉश्चन पर आईए कॉश्चन ओड के में क्रिया का जो है भाव आच्चे भाव आच्चे से परिक्षा में बहुत ही ज्यादा प्रश्चने पूच्छे जाते हैं चीके और आज दिख रहा है कुश्च का मझे नजर आ रहे हैं तो जो भी लोग यह सोच रहे थी कि अब मैम की क्लास नहीं होगी तो मैं वापिस आ गई है अब हमारी क्लास इस देली होंगी सुबह 11 बजे दो पहार दो बजे और हमीशा की तरह सटेडे मैरा थन होगी इस बार तो 6 गंटे के मैरा थन हो रही है ठीक है लड़ियों ने मा को देखा उससे फूल नहीं खाएगा क्योंकि फूल तो कोई खाता है नहीं तो उससे फल नहीं खाएगाए विकल्प B is the right answer चलिए नेक्स कोश्चन पर आईए तो कोश्चन है अनुराग का विलोम क्या होगा पीवाई क्यू है पूछा जा चुका है अर्क द्वेश विराग या फिर राग बताईए अनुराग का विलोम शब्द क्या होगा ठीके अनुराग का विलोम हो जाएगा विराग अनुराग मतलब होता है लगाव इसने है उसका उल्टा क्या हो जाएगा विराग मतलब आ लगाव ठीके चलिए नेक्स कॉश्चन हो जाएगा मेरी भव वाधा हरो राधा नागिरी शोई जातन की ज्याई परे स्याम हरत दुत्ती होई इस पंक्ती में एक एक्जाम में सब्द सक्ति पूछी गई थी व्यंजना आभीधा लक्षना यहां पर अलंकार पूछा गया है मैं आप लोग अलंकार बताऊंगे आप लोग मुझे शब्द शक्ति बताएंगे ठीके मैं अलंकार बता देती हूँ कि यहां पर हो जाएगा आपका स्लेश अलंकार ठीके अब आप लोग को बताने यहां पर सब्द शक्ति कौन सी होगे सब्द से अलंकार अलग अलग संदर्व में अलग अलग अर्थ निकले वहां होता है स्लेश अलंकार सब्द सक्ति यहां पर कौन सी हो जाएगे जल्ली से जवाब दीजे सभी स्टुडेंट्स सब्द सक्ति कौन सी होगे यहां पर स्लेश अलंकार यह तो पता है सब्द सक्ति व्यंजना शब्द सक्ति कौन सी हो जाएगी व्यंजना शब्द सक्ति चलिया नेक्स्ट कॉस्चन पर आईए साखा म्रग में प्रीती जी लक्षणा कैसा हो जाएगा लक्षणा में तो यह व्यंजना होगा ना सिलेश अलंकार जहां होता है वहाँ व्यंजना होती है यमक जहां होता है वहाँ लक्षणा होती है अविधा मतलब होता है किसी भी वाक्य का सीधा-सीधा अर्थ एक कोशिय अर्थ राइट आंसर होगा व्यंजना शब्द शक्ति साखाम्रग साखाम्रग कर्मधारे तत्पुरुष बहुब्रही समास तो यहाँ पर शाखाम्रग जो है वो कहा जाता है बंदर को साखाम्रग किसी कहते हैं साखा म्रग हम कहते हैं बंदर को तो जहां से विशेश अर्थ निकले वहां हो जाएगा आपका बहु ब्रही समास चलिया लास्ट कोश्चन है प्रियोजन शब्द का समनार्थी नहीं है समनार्थी मतलब होता है पर्याइवाची शब्द लक्ष आयोजन मकसद या धे प्रियोजन का समनार्थी नहीं है पूछा है तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा आयोजन प्रियोजन मतलब कारण भी होता है लक्ष भी होता है मकसद भी होता है उद्देश भी होता है धे भी होता है लेकिन प्रियोजन मतलब आयोजन नहीं होता है तो राइट आंसर हो ज